Paris Olympics 2024 26 जुलाई से शुरू हो जाएगा, जिसमें कुल मिलाकर सात से आठ महीने का समय बचा है। इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने best badminton pair Satwiksairaj and Chirag Shetty के बारे में। दोस्तों, ये पेयर से हमें ओलंपिक गोल्ड मेडल की उम्मीद है और ये उम्मीद सिर्फ इसलिए नहीं है कि हमारे इंडियन प्लेयर हैं तो हमें उम्मीद है। कुछ फैक्ट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा दोस्तों। उससे पहले मैं आपको बता देता हूं, मेन सिंगल्स और वुमेन सिंगल्स में हमें बहुत ज्यादा मुश्किलें आने वाली हैं। PV Sindhu consecutive two times Olympic medal जीत चुकी हैं। उनकी परफॉर्मेंस इस समय बहुत ज़्यादा डाउन चल रही है, लेकिन वो कुछ टूर्नामेंट स्किप कर रही हैं। मुझे लगता है शायद कमबैक करने की कोशिश कर रही हैं, लेकिन जब तक उनको परफॉर्म करता हुआ नहीं देख लेंगे, ये कहना मुश्किल होगा कि वो मेडल जीत सकती हैं भारत के लिए 2024 ओलंपिक्स में। और मेन सिंगल्स के बारे में आप जानते ही हैं, प्रणॉय एचएस के ऊपर थोड़ा बहुत हम सोच सकते हैं कहीं ना कहीं, but medal gold silver expect करना थोड़ा मुश्किल रहने वाला है, क्योंकि मेन सिंगल्स में होता है बहुत कंपटीशन। केंतो मोमोता अच्छी फॉर्म में दिख रहे हैं, केंता निशिमोतो मतलब जापान तो तगड़ा दिख रहा है। विक्टर एक्सेल्सन, इनको आप जानते ही हैं, ये नहीं लेने देंगे ओलंपिक मेडल। एंड कुछ इंडोनेशियन एंड कुछ मलेशियन badminton प्लेयर्स जो कि बहुत ज्यादा कंपटीशन देते हुए नजर आएंगे ओलंपिक्स में। बट हमारा एक pair men's doubles Chirag Shetty and Satwiksairaj Rankireddy, जिन्होंने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज कर लिया है। 565 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से स्मैश मार के अपना नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड की बुक्स में दर्ज कर लिया है। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस साल 2023 में कुल मिलाकर इन्होंने चार टाइटल्स अपने नाम कर लिए हैं अभी तक, और चाइना मास्टर्स में वो फाइनल में भी पहुंच चुके हैं आज चाइना को हराकर। तो ये चाइना मास्टर्स में पांचवां टाइटल इनके नाम हो सकता है। इस साल 2023 में अब तक इन्होंने 17 बीडब्ल्यूएफ टूर्स खेल लिए हैं, including Asian Games and championship, जिसमें वो चार बार टाइटल जीत चुके हैं। और इन टाइटल की लिस्ट है जिसमें सबसे पहला वो जीते थे badminton एशिया चैंपियनशिप फाइनल, जिसमें उन्होंने इंडोनेशिया, मलेशिया, ताइवान जैसी कंट्री को हराया। इंडोनेशिया ओपन में वो फाइनल मैच जीते थे। इसके बाद चाइना, इंडोनेशिया, कोरिया, मलेशिया जैसी कंट्री को हराकर। उसके बाद कोरिया ओपन के फाइनल मैच में वो जीते चाइना, जापान, इंडोनेशिया जैसी कंट्री को हराकर। जापान ओपन इसके बाद खेले जिसमें उन्होंने क्वार्टर फाइनल में वो हार गए। फिर वर्ल्ड टूर चैंपियनशिप में वो क्वार्टर फाइनल में हार गए थे, वहां पर भी डेनमार्क के खिलाफ हम हार गए। एशियन गेम्स में वो अपना फाइनल जीते मलेशिया, कोरिया, इंडोनेशिया जैसी कंट्रीज को हराकर। उसके बाद अब चाइना मास्टर्स में देख लो, इंडोनेशिया, चाइना, मलेशिया इन जैसी कंट्रीज को हराकर फाइनल भी पहुंच गए हैं। तो ये वीडियो बनाने का मेरा ये मकसद था ताकि मैं आप तक ये बता सकूं कि इस बार हम गोल्ड मेडल क्यों एक्सपेक्ट कर रहे हैं।
दोस्तों, वर्ल्ड लेवल पर बेस्ट मेंस डबल्स प्लेयर कौन कौन से हैं? जो लास्ट 2020 में भारत को हराया था मिनियंस ने, मतलब Marcus Fernaldi and Kevin Sanjaya, Mohammad Ahsan and Hendra Setiawan जैसे प्लेयर्स। तो इन प्लेयर्स के खिलाफ भारत ने ऑलरेडी 2023 में अच्छा परफॉर्म कर दिया है। फिर वो चाहे फजर अल्फियन या फिर रियान अद्रिंतो हो और तकुरो युगो कोबायाशी, फिलहाल इनकी फॉर्म अच्छी नहीं चल रही है, बट इनको भी हमने बहुत बार हरा चुके हैं 2022 में। और रही 2023 में कुछ मेंस डबल्स प्लेयर जो कोरिया के हैं, जो चाइनीज ताइपाई के हैं, उन जैसे प्लेयर्स को हम कई बार हरा चुके हैं, और वो भी उन्हीं के घर में। इंडोनेशिया ओपन में इंडोनेशिया की ऑडियंस के बीच इंडोनेशिया और मलेशिया के प्लेयर्स को हराना आम बात नहीं थी, वो एक ओलंपिक लेवल का ही गेम आप समझ सकते हो। उसके बाद आप देख सकते हैं कोरिया में और चाइना मास्टर्स में आप देख लीजिए, फिलहाल अभी थोड़ी देर पहले ही चाइना को कितना सपोर्ट दिया जा रहा था, उसके बावजूद सैची ने इस सेमीफाइनल में जीत दर्ज करी है। तो इन्हीं आंकड़ों के बिहाफ पर मैं ये कह रहा हूं और मुझे पूरा भरोसा है कि कम से कम सिल्वर मेडल सैची जरूर जीतने वाले हैं। बहुत रिकॉर्ड इन्होंने अपने नाम दर्ज करे हैं। 2018 से इन्होंने मेडल जीतना शुरू करे थे कॉमनवेल्थ गेम से। 2020 का एक ऐसा समय था जिसमें हम कोई मेडल नहीं, कोई बड़ा टाइटल नहीं जीते थे, क्योंकि ओलंपिक्स थे, तो ओलंपिक्स में वो हार गए थे ग्रुप स्टेज में, और ग्रुप स्टेज में हारने के बाद फिर उस साल कोई और बीडब्ल्यूएफ टूर्नामेंट में भी वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए और ना ही कोई टाइटल जीते थे। लेकिन 2021, 2022 और 2023 कंसिस्टेंटली उन्होंने इंप्रूवमेंट करी है। इस साल तो चार टाइटल जीत चुके हैं और एक टाइटल शायद चाइना मास्टर्स का भी जीत जाएंगे, क्योंकि फाइनल तक तो पहुंच गए हैं और इनका रिकॉर्ड इतना अच्छा है कि अगर एक बार फाइनल पहुंचे तो मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम ये जीत कर ही आते हैं फाइनल मैच को। तो इन्हीं सब कारणों की वजह से मैं ये कह सकता हूं कि मेंस डबल्स में हम गोल्ड मेडल या सिल्वर मेडल जीत रहे हैं। अगर गोल्ड मेडल भी जीतेंगे तो मुझे कोई इसमें हैरानी वाली बात नहीं होगी, क्योंकि मैं मान रहा हूं वो गोल्ड सिल्वर मेडल जरूर जीतेंगे। रही बात mix double, women singles, man singles की, तो इनमें मैं फिलहाल अभी मेडल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूं। हाँ, अगर प्रणोय एचएस और ज्यादा निकल कर आते हैं, निखार जाते हैं अपनी परफॉर्मेंस, अपने कुछ एरर्स को, तो शायद हम उसमें भी मेडल जीत सकते हैं। वैसे एरर्स तो सैची भी करते हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन वो एरर्स होते हैं लिमिट्स में। मान लीजिए आप एरर्स करते हैं लेकिन आप ओपोनेंट्स को लीड नहीं बनाने देते हैं, तो वो एरर्स इग्नोर किए जा सकते हैं और उस टाइप के एरर्स सैची कर देते हैं कई बार। मान लीजिए रंकी रेड्डी नेट पर अच्छा नहीं कर पाते हैं, तो कई बार नेट पर उनसे शटल जो है वो क्रॉस नहीं हो पाती है, नेट पर लगकर फाउल हो जाता है। कई बार चिराग की स्मैश जोर से लगती है और वो आउट ऑफ the box चली जाती है अपोनेंट के कोर्ट से, तो वहां पर पॉइंट चला जाता है हाथ से। वो छोटे मोटे एरर हैं, उन पर वो अच्छा काम कर लेंगे, क्योंकि मुझे लगता है चिराग भाई जो है नेट पर अच्छा करते हैं और रैंकी रेड्डी की स्मैश जबरदस्त है। वैसे दोनों ही ओवरऑल अच्छे प्लेयर हैं, तभी तो मेंस डबल्स में इतना कुछ जीत पा रहे हैं। मैं बस अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा था। दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या भारत गोल्ड या सिल्वर कोई मेडल जीत रहा है? मेरे को तो गोल्ड लग रहा है, आपको क्या लग रहा है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दोस्तों अगली वीडियो पीवी सिंधु के ऊपर बनेगी। अगर आप 200 लाइक्स टच करते हैं इस वीडियो पर, 200 लाइक्स, तो पीवी सिंधु जी के ऊपर अगली वीडियो बहुत जल्दी आएगी। उनकी डिटेल्स, उनके डाटा और उन बहुत सारी रिसर्च के बाद एक अच्छी वीडियो मैं फिर से बनाऊंगा उनके ऊपर। चलिए दोस्तों, प्लीज वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और एंजॉय करिए पहाड़ी ब्रदर्स के साथ स्पोर्ट्स को। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।